आपके सामने 100 लोगों की भीड हैं, लेकिन ब्रह्मचेरे से आपकी personality में वो दम आएगा कि भीड में सबसे अलग दिखोगे। अगर आप एक स्टूडेंट हैं, किसी एक्जाम की तैयारी चल रही है आपकी, तो कई बार हालात ऐसे बनते हैं कि बहुत मुश्किल लगता है ब्रह्मचेरे, राइट? आप शाकारी खाना चाते हो, लेकिन घर में नौन विज बनता है, जल्दी सोना चाते हो, लेकिन रात का खाना रेडी होने में ही साड़े दस बत जाते हैं, तनाव जाता है, और एनरजी ना के बराबर, ऐसे में भीड से अलग कैसे दिखें, एक स्टूडेंट इन सब मुश्किलों के बावजूद, ब्रह्मचेरे का पालन कैसे करें, आईए जानते हैं, स्टेप नमबर वन, अप आपको एक विचार से दूसरे तक ले जाता है, 99% लोग मन के वश में हैं, भीड का हिस्सा हैं वो, आप उनसे अलग बन सकते हो, ध्यान में जाकर, स्टेप नमबर टू, जिग्यासा, एक क्यूरियोसिटी लानी है आध्यात्म को लेकर, क्यूंकि आप इतहास उठा कर देख आत्मन, काम, क्रोध और मों आपकी बॉडी और ब्रेन में हैं, और 99% लोग यहीं तक सिमित हैं, लेकिन आत्मन बिलकुल शान्त है, इसी सुकुन को जानने के लिए, कोई आध्यात्मे किताब के साथ, अपने सुभा की शुरुआत करें, स्टेप नमबर 3, आत्मन इरभर ब बन गया, लेकिन आप रहना चाते हो शुद्र शाकारी, तो आपको खुद को इस दिन के लिए तयार रखना है, उधारन के लिए सत्तु का शर्बत या बादाम रगडा बना सकते हो, चना और गुर का सेवन भी किया जा सकता है, निउट्रिशन भी मिल गया और नॉन्वेज खाने से भी बज़ गये, दोस्तों मोटिवेशन के लिए बता दे, जिनकी बॉड़ी भीड में सबसे अलग होती है, वो अपना पूरा डाइट का जुगार खुद लगाते हैं, चाहे आज-पास का महौल जैसा भी हो, अगर ठाना है कुछ, तो करना ही है, स्टेप नमबर फ जो आपकी जिन्दिगी का सिर्फ हिस्सा नहीं, बलकि पूरी जिन्दिगी हो, अपने आप से कहें, जितना जरूरी है मेरा सांस लेना, उतना ही जरूरी है मेरा लक्ष, इतनी बार कहो इसे कि बॉड़ी के कर्ण कर्ण में बच जाए, और फिर जो क्रानती घटेगी आपके पालन करेंगे, शेर कीजे इस वीडियो को अपने एक दोस्त के साथ, जिसने बच्पन की गलतियां करके खुद को कमजोरी का शिकार बनाया है,